दोस्तों, ये एक Budget Smartphone है जो कि first in this segment features के साथ में आता है। इसमें 6000 thousand की battery है और ये बड़े डिस्प्ले के साथ में आता है 6.6 इंचेस का IPS display है HD+ रेजोल्यूशन है और ये Waterdrop display है। ये है itel का नया पी सीरीज़ मतलब कि Power Series का स्मार्टफोन जो कि उन्होंने इंडिया में लॉन्च किया है। और ये जो ब्रांड है, इन्होंने हाल ही में ऋतिक रोशन को भी अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। itel ब्रांड जो है, इनके तकरीबन 9 करोड़ से भी ज़्यादा हैप्पी कस्टमर्स हैं इंडिया में। तो चलिए जो itel का नया स्मार्टफोन है P40 इसे चेक करते हैं, देखते रहिए। तो ये देखिए, ये है इसका बॉक्स पैक और बॉक्स के अंदर जो हैंडसेट है उसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये फिल्म लगा हुआ है जिस पर जो की स्पेसिफिकेशंस है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है। ये सेवन जी बी रैम के साथ में आता है और इसमें sixty four G B storage space दिया हुआ है। वैसे इसमें फोर जी बी रैम है और थ्री जी बी वर्चुअल मेमोरी है। Total seven G B RAM, six thousand M H की battery के साथ में आता है। और ये देखिए हैंडसेट ऐसा दिखता है। अब ये तीन कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। ये है ड्रीमी ब्लू कलर वेरिएंट, काफ़ी बढ़िया दिखता है बॉक्स में। हैंडसेट के अलावा ये प्लास्टिक केस दिया हुआ है। आमतौर पे आपको सिलिकॉन केस मिलता है, लेकिन ये जो प्लास्टिक केस है ये काफ़ी बढ़िया लगता है, एक अलग सा फील देता है, प्लस अच्छा प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करने वाला है। इसके अलावा कुछ बुकलेट्स, ये है सिम ट्रे इजेक्ट पिन, ये 10 वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये जो 6000 thousand mAh की battery है इसे आप फास्ट चार्ज कर पाएंगे। 18 वॉट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है। अगर आपके पास फास्ट चार्जर है तो उसे आप यूज़ कर पाएंगे। ये USB to micro USB cable भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, ये जो हैंडसेट है ये माइक्रो USB पोर्ट के साथ में आता है। आजकल ज़्यादा करके स्मार्टफोन्स जो मार्केट में अवेलेबल है उनका जो लुक है काफ़ी इंप्रेसिव लेवल का होता है। इनफैक्ट चाहे बजट फ्रेंडली स्मार्टफोन हो, मिड प्रीमियम स्मार्टफोन्स हो या फिर प्रीमियम लेवल के स्मार्टफोन्स हो, जो डिज़ाइन है इतना बढ़िया हो गया है कि ये बताना काफ़ी मुश्किल हो गया है कि जो हैंडसेट है वो किस कैटेगरी का है। इसका जो डिज़ाइन है इम्प्रेसिव लेवल का है। इसके ऊपर ये टेक्सचर दिया हुआ है, लाइन टेक्सचर, जिससे एक तो आपको काफ़ी बढ़िया सा ग्रिप भी मिलता है और जो लुक्स है ये भी काफ़ी बढ़िया इसे मिलता है। यहाँ पर क्लियरली 6000 thousand mAh लिखा हुआ है और पीछे की तरफ ये देखिए यहाँ पर fingerprint सेंसर भी दिया हुआ है। इसकी जो बॉडी है ये पॉलीकार्बोनेट मटेरियल से बनी हुई है और इस प्राइस में आपको काफ़ी बढ़िया लुकिंग स्मार्टफोन मिलता है। पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर्स यहाँ पर राइट हैंड साइड पर दिया हुआ है। सिम ट्रे यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर है। वैसे ये जो हैंडसेट है ये 4G सपोर्ट के साथ में आता है और नीचे की तरफ ऑडियो जैक है, माइक्रो USB पोर्ट है और प्राइमरी माइक्रोफोन भी दिया हुआ है। इस हैंडसेट में ट्रिपल स्लॉट दिया हुआ है, आप दो नैनो सिम और एक माइक्रो एसडी कार्ड एक साथ इस हैंडसेट पर यूज़ कर पाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले की। ये जो हैंडसेट है इसका प्राइसिंग है seven thousand six hundred and ninety nine rupees. उसके हिसाब से जो डिस्प्ले की क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है एक्चुअली। व्यूइंग एंगल्स भी काफ़ी अच्छे हैं और आउटडोर धूप में भी ये कुछ हद तक विजिबल है। देखिए, आप जितना ज़्यादा स्पेंड करेंगे उतना बढ़िया आपको हैंडसेट और जो स्पेसिफिकेशंस है वो मिलने वाला है, लेकिन इस प्राइस में seven thousand six hundred and ninety nine rupees में ये काफ़ी बढ़िया है। हैंडसेट का वज़न है क्योंकि इसमें सिक्स थाउजेंड एम एच की battery है, लेकिन वैसा फील नहीं मिलता है। एक और अच्छी चीज़ जो मुझे लगी वो ये है कि इसका जो यूआई है ये काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी स्मूथ है। प्लस जो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस है, ये देखिए ये सारे डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशंस है जो कि प्री इंस्टॉल्ड आए हैं, काफ़ी कम है। आमतौर पे चाहे Budget smartphone हो या फिर मिड प्रीमियम स्मार्टफोन्स हो या फिर प्रीमियम लेवल के स्मार्टफोन्स हो, आजकल ज़्यादा करके स्मार्टफोन्स में इतने सारे एप्लीकेशंस आते हैं कि जो फ़ोन है ये एकदम भरा भरा सा लगता है। यहाँ पर वैसा नहीं है, ये देखिए एकदम क्लीन यूआई कह सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है, वो भी इस प्राइस में। स्पेसिफिकेशंस आपको यहाँ पर सेटिंग्स में मिल जाएगा। माई फ़ोन, इसमें यूनिसॉक octa-core processor use किया गया है जो कि डिसेंटली पावरफुल है। इस प्राइस में बहुत ही बढ़िया है एक्चुअली। एंड्रॉयड वर्जन 12 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स. ये एंड्रॉयड गो एडिशन है। 13 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप दिया हुआ है रियर साइड पर और 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया हुआ है। सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज है और four G B plus three G B ये मेम फ्यूजन के ज़रिए वर्चुअल रैम या फिर एक्सपेंडेबल रैम कह लीजिए, तो टोटल रैम हो जाता है तकरीबन सेवन जी बी। वैसे आप यहाँ पर एडजस्टमेंट्स कर पाएंगे आपको कितना रैम चाहिए, वर्चुअल रैम। और ये देखिए ये है अन्य स्पेसिफिकेशंस, six thousand M A H battery. और एक और अच्छी चीज़ ये है कि ई वारंटी जो है आप यहाँ से ही एक्टिवेट कर पाएंगे। ये देखिए ये है कैमरे का इंटरफेस, यहाँ पर फोटो मोड है, आप वीडियोस शूट कर पाएंगे। मैक्सिमम टेन एटी पी रेजोल्यूशन में। पोर्ट्रेट मोड है जहाँ पर जो बैकग्राउंड है ये ब्लर होता है। लो लाइट का ऑप्शन दिया हुआ है, basically night mode, pro mode है और मोड में आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। itel P40 का जो कैमरा क्वालिटी है ये भी डिसेंट लेवल का है। मैं आपको कुछ कैमरा सैम्पल्स बता देता हूँ। तो यह है कुछ पोर्ट्रेट शॉट्स, काफ़ी अच्छा है, नॉट बैड इस प्राइस में। वैसे जितने भी ये शॉट्स आप देख रहे हैं इन्हें आप आसानी से सोशल नेटवर्क्स पर शेयर कर पाएंगे। वैसे कंप्यूटर पे भी अगर आप इसे डाउनलोड करते हैं तो ये जो शॉट्स है काफ़ी अच्छा लगता है। सेल्फी ठीक ठाक खींच लेता है, लेकिन जो rear camera है इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है प्राइसिंग के हिसाब से। और ये कुछ लॉन्ग शॉट्स मैंने शूट किया हुआ है। यहाँ पर अच्छी बात यह है कि इस फ़ोन में आपको फ़िल्टर के ऑप्शंस भी मिलते हैं। अगर आप फ़ोटो मोड में रहेंगे वहाँ पर आप फ़िल्टर ऑप्शंस यूज़ कर पाएंगे। और ये देखिए किस प्रकार से जो लुक एंड फील है ये चेंज करता है, काफ़ी अमेजिंग लगता है। और ये देखिए ये है नाइट शॉट, नाइट शॉट भी ठीक ठाक है। वैसे इस प्राइस में आपको एकदम परफेक्ट हाई क्वालिटी का कैमरा तो नहीं मिलने वाला है, लेकिन जो भी दिया हुआ है काफ़ी अच्छा है। ये है वीडियो जो कि मैंने इसी स्मार्टफोन से शूट किया हुआ है। यहाँ पर भी आपको स्टेबिलिटी का ऑप्शन नहीं मिलने वाला है, लेकिन ये हैंडसेट 1080p वीडियोस शूट कर सकता है। अब देखिए ये जो हैंडसेट है इसे खास करके बजट सेगमेंट के जो यूज़र्स हैं उनका जो यूसेज पैटर्न है उसे देखते हुए बनाया गया है। अब ज़्यादा करके जो यूज़र्स हैं ये हैवी एप्लीकेशंस जैसे कि गेम्स नहीं खेलते हैं। ये यूज़र्स आमतौर पे फ़ोन को एज अ फ़ोन की तरह यूज़ करते हैं, व्हाट्सएप हो, Facebook, Amazon Prime, YouTube short videos, इस प्रकार के कंटेंट देखते हैं। और इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि जो हैंडसेट है इसमें जो battery है ये काफ़ी बढ़िया होना चाहिए, आसानी से एक दिन तो लास्ट होना चाहिए। वैसे ज़्यादा करके स्मार्टफोन्स आज की तारीख में जो मार्केट में अवेलेबल है वो 5000 mAh की battery के साथ में आते हैं, मतलब कि जो मैक्सिमम battery है वो उतना होता है। लेकिन इसमें 6000 mAh की battery है, मतलब ये कि आपको वन डे का नहीं बल्कि वन एंड हाफ डे से लेकर टू डेज़ का हैवी यूसेज मिल सकता है इस स्मार्टफोन के साथ में, इसमें जो 6000 mAh की battery है उसके ज़रिए। और 10 वॉट चार्जिंग मतलब कि समय लगने वाला है, लेकिन अगर आपके पास 18 वॉट का चार्जर है तो 18 वॉट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आता है। तो ये है itel P40, pricing है 7699 रुपीज़। इसका जो स्पेक्स है प्राइसिंग के हिसाब से मुझे काफ़ी बढ़िया लगा और परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया है। आपको ये स्मार्टफोन कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। और इनकेस अगर आप ये प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।